झारखंड में राज्यसभा सीट के लिए होने वाले चुनाव को लेकर सियासी हलचलें तेज हो गई है। दरअसल झारखंड से बीजेपी ने अपने राज्यसभा उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। बीजेपी ने डॉक्टर प्रदीप वर्मा को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। प्रदीप वर्मा बीजेपी के महासचिव हैं। पार्टी की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति ने झारखंड में होने वाले आगामी राज्यसभा के चुनाव के लिए प्रदीप वर्मा के नाम पर अपनी स्वीकृति दे दी है। लेकिन सियासी बवाल मुंबई के एक बिजनेसमैन हरिहर महापात्र की ओर से नामांकन पत्र खरीदने के बाद से शुरू हुआ है। कहा जा रहा है कि बीजेपी झारखंड में भी हिमाचल प्रदेश की कहानी दोहराना चाहती है। हरिहर महापात्र को इसको लेकर ही आगे किया है। इधर हरिहर महापात्र के द्वारा नामांकन पत्र खरीदने पर झामुमो ने तंज कसते हुए कहा है कि बीजेपी का हरिहर के साथ खेल हो गया है, क्योंकि वे हरि भी हैं और पात्र भी हैं। देखिए वीडियो, क्या कुछ कहा झामुमो प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने।
अब हरिहर है, हरि को हरने आए हैं, महापात्रा भी है, बहुत बड़ा पात्र भी है, इसलिए महापात्रा के बारे में हर हर महादेव।
लेकिन आप ही को टारगेट करके आए हैं। निशाना झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस है।
कहाँ हमसे अभी तक बात हुआ? मुझे मुझे तो मेरे पास जो सूचना है कि आप ही के समाज के एक व्यक्ति जिनके पास में 28 पूर्व विधायकों का खुला समर्थन है, उनके द्वारा उनको यहाँ बुलाया गया है कि पूर्व विधायकों के तरफ से एक प्रतिनिधि हरिहर महापात्रा नामांकन पत्र दायर करेंगे। ये सूचना मेरे पास।
खेला होने का डर है क्या दादा?
खेला तो हरिहर जी का हो गया।
इधर इंडिया गठबंधन की ओर से भी एक और नामांकन पत्र खरीदने पर भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि यह सत्ता पक्ष की एक चाल है और कहीं न कहीं राजनीति की सुचिता को चोट पहुंचाने का प्रयास है। उन्होंने कहा कि सत्ताधारी दल को सद्बुद्धि प्राप्त हो और सर्वसम्मति से दोनों प्रत्याशी राज्यसभा जाएं। सत्ता पक्ष ऐसा करें। देखिए वीडियो।
कहीं ना कहीं सत्ताधारी दल का ये चाल है। राजनीति को प्रदूषित करने का फिर से एक बार षड्यंत्र रचा जा रहा है और अगर ये षड्यंत्र रचने का काम करेंगे तो लोकतंत्र कलंकित होगी, लोकतंत्र अपवित्र होगा। यदि दो लोग चुनाव लड़ेंगे तो राजनीति की सुचिता भी आएगी और दोनों दल, दोनों लोग चुनाव को लड़ने की स्थिति पैदा नहीं होगी और लोकतंत्र भी खूबसूरत बची रहेगी।
दीपक।
क्या क्या लगता है?
आपको बता दें, झारखंड में राज्यसभा की दो सीटों पर चुनाव होने हैं, लेकिन दोनों तरफ से दो-दो नामांकन पत्र खरीदा गया है।